सेंस विंटर्स एक तरीके से देखा जाए तो सबसे स्टाइलिश मौसमों में से एक होता है। और इसके ऊपर से अगर आप स्किनी बंदे हो तो तो आपके लिए और भी ज़्यादा फेवरेबल बन जाता है ये मौसम। इसलिए आज की ही इस वीडियो में मैं आपको कुछ स्पेशल ट्रिक्स बताने वाला हूँ, जिनसे आप अपने एग्जिस्टिंग कपड़ों में ही कुछ चेंजेस करके दस गुना ज़्यादा स्टाइलिश बन पाओगे। और वीडियो के एंड की बोनस टिप में आपको कुछ सबसे बड़ी विंटर मिस्टेक्स बताऊँगा मैं। ये खतरनाक विंटर मिस्टेक्स आप शायद रोज कर रहे हो अननोइंगली और आपको आइडिया भी नहीं है। तो ये स्पेशल वीडियो पूरी एंड तक देखना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना यार। Tip one thermals are your best friends अब थर्मल्स इनर वेयर होते हैं जो हम जनरली विंटर्स में पहनते हैं कपड़ों के अंदर। इनका ये स्पेशल एडवांटेज होता है कि ये हमारी बॉडी में एक लेयर भी ऐड कर देते हैं। ये ऐसे स्पेशली दिखते भी नहीं है कपड़ों के बाहर तो ये ऑड भी नहीं लगते और ये हमें सर्दियों से तो प्रोटेक्ट करते ही हैं। अब जनरली विंटर्स में क्या होता है कि जब हम हमारे शरीर को प्रोटेक्ट करने के लिए लेयर बाय लेयर ऊपर चढ़ाते रहते हैं तो ऊपर से अजीब सा ही एबनॉर्मल सा मोटा दिखता है, जो कि स्पेशली काफ़ी ऑड दिखता है। और आपको मम्मियों की आदतें तो पता ही है, वो बिल्कुल मोटा करके ठूस के हमको बाहर भेजती हैं। तो इसके लिए थर्मल्स आपके काफ़ी ज़्यादा काम आएँगे। थर्मल्स थोड़ी कम सर्दियों में भी काफ़ी अच्छे रहते हैं। उन्हें आप शर्ट या फुल स्लीव की टी शर्ट के अंदर भी पहन सकते हैं, आराम से वो दिखेंगे भी नहीं और आप अच्छे भी लगोगे। Tip second, use the colour smartly. अब क्योंकि सर्दियों में मल्टीपल कपड़े पहनते हैं, कपड़ों की लेयरिंग होती है, इसलिए ब्लैक कलर हम पतले लोग भी आराम से पहन पाते हैं। लेकिन इसमें भी हर जगह ब्लैक ब्लैक मत पहन लेना, बहुत ज़्यादा मैचिंग हो जाएगा। इसके अलावा कपड़ों में बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट भी मत क्रिएट करना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टिप है कलर मैचिंग की। हाई कॉन्ट्रास्ट मतलब आप बिल्कुल अपोजिट कलर्स एक साथ मत पहनना, जैसे टॉप में व्हाइट या बॉटम में ब्लैक या फिर वाइस वर्सा। इससे क्या होता है कि आपकी आउटफिट की एक कनेक्टिविटी बहुत क्लियरली ब्रेक होती है, ये देखने में भी अच्छा नहीं लगता और ये आपके शरीर के इंडिविजुअल पार्ट्स को हाईलाइट करता है। Tip third, wear high necks और मफलर्स। अब मैंने स्पेशली हाई नेक्स और मफलर्स इसलिए बोला क्योंकि ये आपके नेक को और ब्रॉडर बनाएँगे और ये आपके शोल्डर्स को भी काफ़ी इनहेंस्ड और अच्छा दिखाएँगे। ये पतले बंदों के लिए तो काफ़ी स्मार्ट वे है ताकि आप अपने दोस्तों से भी अलग लगोगे इस विंटर्स में और आपका फ़ैशन का गेम भी काफ़ी हद तक इंक्रीज होगा। आपके पास अगर एक भी हाई नेक नहीं है अभी तक तो आप ग्रे, व्हाइट या ब्लैक से स्टार्ट कर सकते हैं और मफलर्स के लिए आप थोड़े मोटे सोबर कलर के मफलर्स लेना और उन्हें क्लीनली गोल करके अपने गले में अच्छे से रोल करना। मैं जनरली स्ट्रेट स्ट्रेट लंबे तरीके से मफलर्स को पहनना प्रेफर नहीं करता। मफलर्स को पहनने के डिफरेंट स्टाइल्स आपकी स्क्रीन पे हैं, आप इनमें से कोई भी पहन सकते हैं। आप इनका क्विकली स्क्रीनशॉट ले लो। एक सुपर क्विक इन्फॉर्मेशन, आप मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, यूजर नेम है style Saiyan zero one. Tip four, try high personality layering method. अब ये जो हाई पर्सनैलिटी लेयरिंग मेथड जो हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, ये एक बहुत ही सिंपल लेयरिंग का मेथड है, लेकिन ये सबसे इफ़ेक्टिव लगता है मेरे को। इसमें आप बस एक सिंपल रूल का ध्यान रखना कि आप जब एक के ऊपर एक दो कपड़े पहनोगे, यानी कि जब लेयरिंग करोगे आप, तो इसमें आप ये चीज जरूर नोट करना कि आपका एक जो अपर वेयर होगा जो आप दोनों में से पहनोगे उसमें प्रिंट्स या डिजाइन हो सकते हैं। आप जैकेट्स में या हुडीज में अच्छे कलर्स या फिर छोटे मोटे डिजाइन प्रेफर कर सकते हैं, या फिर जैकेट्स को प्लेन रख के आप अंदर की टी शर्ट या शर्ट में कुछ पैटर्न्स या चेक्स रख सकते हैं। बस ध्यान रहे कि आप जिस भी अपर वेयर में पैटर्न्स या चेक्स पहनने वाले हो, उसके साथ का अपर वेयर बिल्कुल क्लीन सिंपल होना चाहिए न्यूट्रल कलर्स का, ताकि वो दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे से कॉम्प्लीमेंट हो। और अगर आप दोनों लेयर्स को सिंपल रखना चाहते हो, कोई पैटर्न्स पहनना पसंद नहीं करते तो वो भी सही लगता है। थोड़ा ज्यादा वर्सेटाइल और ईजी बन जाता है इसको पहनना। मैं जनरली इसी टाइप की लेयरिंग प्रेफर करता हूँ। बाकी आपको अगर पैटर्न्स के या डिजाइन की रिकमेंडेशन चाहिए तो आप शर्ट्स में प्लेड पैटर्न्स वाली शर्ट्स पहन सकते हैं जो आप हमेशा से पहन रहे हैं। टी शर्ट में हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल स्ट्राइप्स प्रेफर कर सकते हैं। और अगर आपको जैकेट्स प्रिंट्स वाली पहननी है तो आप कोई भी कलर ब्लॉक वाले पैटर्न्स या पॉकेट्स वाली या बाइकर्स टाइप जैकेट्स जिसमें चेन्स होती हैं या बड़े बड़े कॉलर्स होते हैं वो भी पहन सकते हैं। Tip five, understand the concept of balancing. अब ऑब्वियसली आप विंटर्स में दो या तीन लेयर्स पहनोगे तो आपका अपर रीजन आपके नॉर्मल फ्रेम से थोड़ा बहुत बल्कि तो होगा ऑब्वियसली। अब क्योंकि हम अपने लोअर पोर्शन में ज्यादा लेयरिंग नहीं कर सकते तो लोअर पोर्शन और अपर पोर्शन एक साथ थोड़ा अजीब सा लगता है अगर हम उसको एज अ होल देखते हैं। तो इसके लिए जैसे हमने फर्स्ट पॉइंट में डिस्कस किया था, आप थर्मल्स तो पहन सकते हैं, लेकिन इसके साथ भी आप ये ध्यान रखना कि आप अपने लोअर पोर्शन में पतला मटेरियल यानी कि ट्रैक पैंट्स मत पहनना। आप जैसे पैरों में थर्मल्स पहन लोगे उसके अलावा आप डेनिम मटेरियल यूज करना सर्दियों के हिसाब से, ताकि वो आपको अच्छे से सर्दियों से भी प्रोटेक्ट कर सकें, आपके पैरों को और वाइडर दिखाएं और जैकेट्स के साथ आपका ओवरऑल पूरा फ्रेम अच्छा लगे। नहीं तो पतला बंदा ऐसे क्रिसमस ट्री जैसा दिखता है, ऊपर से मोटा नीचे से पतला, तो बहुत फनी लगता है। आप सर्दियों के perfect shoes, high top sneakers और बूट्स का भी यूज कर सकते हैं। ये भी आप पे काफी कूल लगेंगे, सर्दियों से प्रोटेक्ट करेंगे और आपका ओवरऑल फ्रेम भी बैलेंस करेंगे अच्छे से। फाइनली वीडियो की बोनस टिप में हम कुछ मेजर फैशन मिस्टेक्स डिस्कस कर लेते हैं। पहली मिस्टेक में, जो कि बहुत कॉमन मिस्टेक भी है, कि लोग प्रिंट्स ऑन प्रिंट्स पहन लेते हैं अपर वेयर में। उनकी जैकेट में भी बोल्ड पैटर्न्स होते हैं या फिर बड़ी बड़ी पॉकेट्स होती हैं और उनकी टी शर्ट या शर्ट जो उन्होंने अंदर पहन रखी होती है उसमें भी कुछ लिखा हुआ होता है, जो कि पुल ऑफ करना भी बहुत ज्यादा हार्ड है और वो देखने में भी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। इधर मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप सॉलिड ब्लैक और व्हाइट टी शर्ट्स पहन लो या सर्दियों के हिसाब से फुल स्लीव की ब्लैक और व्हाइट टी शर्ट्स खरीद लो, उनके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सेकंड बोनस टिप के हिसाब से आप कोई भी इनर वेयर या फिर थर्मल्स को बाहर निकाल के या दिखता हुआ लेयरिंग की तरह यूज नहीं कर सकते। आजकल ऐसे इनर वेयर्स आ रहे हैं जो मोटी टी शर्ट की तरह लगते हैं, लेकिन वो आउटर वेयर रियल लेयरिंग में काउंट नहीं होते, तो इसलिए आप वी नेक थर्मल्स का यूज कर सकते हैं जो बाहर दिखते भी नहीं है, लेकिन वो इक्वली यूजफुल होते हैं। मैं होप करता हूँ आपको ये कमाल की वीडियो बहुत सही लगी होगी। आप मेरी बजट हुडीज और मेरी पार्टी ड्रेसिंग वाली वीडियो भी देख सकते हैं मेरे चैनल पे, और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना यार।